नमस्कार साथियों, आज हम डिस्कस करेंगे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि सिट्रस क्रॉप से रिपीट होते हैं। जो लास्ट ईयर जो एग्ज़ाम्स हुए 2023 की बात कर लें या 2024 की जिन एग्ज़ाम्स की बात कर लें, इन एग्ज़ाम्स के अंदर सिट्रस क्रॉप से तीन क्वेश्चन जो कि कॉमन रहे, डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म के अंदर उनका रिपीटेशन होता रहा, तो उन चीज़ों की बात करते हैं। सबसे पहले जिस क्वेश्चन के ऊपर मैं बात करना चाहता हूँ कि they will ask the mono embryonic species of citrus. Citrus की दो टाइप की स्पेसीज है, मोनो एम्ब्रियोनिक और पॉली एम्ब्रियोनिक। तो उन चीज़ों को हमको समझना होगा कि कौन सी मोनो एम्ब्रियोनिक है, कौन सी पॉली एम्ब्रियोनिक है। जो पॉली एम्ब्रियोनिक है सबसे पहले सिट्रस के अंदर ही डेवलप हुई थी, जहाँ जो डिस्कवरी हुई थी पॉली एम्ब्रियोनिक की वो सिट्रस के अंदर हुई थी। ये क्वेश्चन भी पूछा गया था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा पॉली एम्ब्रियोनिक इसके अंदर डिस्कवर हुई थी, ये हुई थी आपकी सिट्रस के अंदर सबसे पहले। तो पॉली एम्ब्रियोनिक स्पीसीज और मोनो एम्ब्रियोनिक स्पीसीज, सबसे पहले उसके ऊपर जाने से पहले मैं टेंका और स्विंग की जो क्लासिफिकेशन थी जहाँ से रिपीटली क्वेश्चंस आते हैं उस क्वेश्चन को पहले अप्रोच करूँगा। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है कि scientific name of Tahiti lime, जो साइंटिफिक नेम है किसका, ताहिती लाइम का, यहाँ से कंटिन्यूसली जो क्वेश्चंस आए हैं उनकी हम बात करेंगे कि किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो इन क्वेश्चंस का आंसर देने से पहले हमको उसके क्लासिफिकेशन के बारे में पता होना चाहिए कि क्या उसका क्लासिफिकेशन था। सबसे पहले जो कि एसिड लाइम, या जिसे एसिड लाइम जिसके अंदर क्या क्या आते हैं, एसिड लाइम, उसके बाद सोर लाइम या कागजी लाइम जो इसको एक बोलते हैं, इसे एक साइड को लिखेंगे सोर लाइम, रंगपुर लाइम या ताइती लाइम। तो यहाँ से इनके जो साइंटिफिक नेम पूछे जाएंगे उनको हमको याद रखना है। सबसे पहले सोर लाइम, जिसे कागजी लाइम या एसिड लाइम बोलते हैं, जो कि प्रोपगेट होता है सीड के थ्रू। तो सोर लाइम का जो साइंटिफिक नेम है वो सिट्रस ओरेंटिफोलिया है, सिट्रस ओरेंटिफोलिया। दूसरा जो रंगपुर लाइम है जो कि एक प्रोमिसिक रूट स्टॉक है किसका, स्वीट ऑरेंज या मैंडरिन का, जिसका साइंटिफिक नेम हो जाएगा सिट्रस लिमोनिया, सिट्रस लिमोनिया। यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया था ताइती लाइम के बारे में, ये जिसे पर्शियन लाइम भी बोलते हैं, जिसका साइंटिफिक नेम है सिट्रस लेटी लेटिटोलिया।
Citrus aurantifolia, Citrus limonia and Citrus latifolia. ये एक प्रकार से ट्रिप्लोइड है, थ्री एक्स टाइप की लाइन। इसके बाद हम बात करेंगे जो दूसरी चीज़ जैसे लेमन स्पीसीज। तो लेमन स्पीसीज के अंदर कौन कौन से आते हैं? एक लेमन, लेमन के बाद रफ लेमन और सिट्रोन। यहाँ से साइंटिफिक नेम जो को हमें पता होना चाहिए, जो सिट्रस लिमोन है, सिट्रस लिमोन वो साइंटिफिक नेम किसका है? लेमन का। रफ लेमन जो कि एक प्रोमिसिक रूट स्टॉक है एरिड रीजन्स के अंदर, ठीक है। रफ लेमन जो कि मैंड्रिन के लिए भी यूज़ होता है, मैं मेनली ये एरिड रीजन्स के लिए होती है, तो इसका नाम आ जाएगा सिट्रस जम्बेरी। इसके बाद सिट्रोन, जिसका जो साइंटिफिक नेम है सिट्रस मेडिका, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया है। देखो लास्ट ईयर जो क्वेश्चन पूछा गया है वो सिट्रोन से पूछा गया है कि साइंटिफिक नेम क्या होता है, सिट्रस मेडिका। रफ लेमन से पूछा गया एग्रीकल्चर सुपरवाइजर के अंदर, जो कि सिट्रस जम्बेरी, ठीक है। लेमन का सिट्रस लेमन, लिमोन। इसके बाद चलते हैं मैंड्रिन के क्लासिफिकेशन के ऊपर। मैंड्रिन जो कि एक लूज स्किन ऑरेंज है जिसे हम मौसमी कहते हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया है कि इसके अंदर आपके जो बिहार का जो एग्जाम हुआ है रिसेंटली एडीओ के अंदर लूज स्किन कौन सा होता है, वो होता है मैंड्रिन, ठीक है। और जो आपका जो स्वीट ऑरेंज होता है, ठीक है, जिसे मौसमी बोलते हैं, वो टाइट स्किन होता है। जो मैंड्रिन या टेंजरीन जिसे बोलते हैं, इसके अंदर आता है एक तो किंग मैंड्रिन, दूसरा विलोलीफ मैंड्रिन, विलोलीफ, तीसरा किनो मैंड्रिन, ठीक है। जो किंग मैंड्रिन है इसका जो साइंटिफिक नेम हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सिट्रस नोबिलिस, नोबिलिस याद करके रखना है। यहाँ से पूछा गया है क्वेश्चन, इसलिए थोड़ा इसके ऊपर जोर दिया जा रहा है। इसके बाद विलोलीफ, विलोलीफ क्या होता है, सिट्रस डिलीशियोसा। अब सिट्रस नोबिलिस और सिट्रस डिलिशियोसा के जो क्रॉस से जो बनता है वो बनता है किनो मैंड्रिन। तो इन दोनों का क्रॉस करवा देंगे तो क्या बन जाएगा, किनो मैंड्रिन।
इसके बाद अगली जो फैमिली आती है वो आती है जिसकी हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन के अंदर, पुमेलो। ये सबसे बिगेस्ट इन साइज होते हैं पुमेलो, ठीक है। यानी या इसके अंदर दूसरा आता है ग्रेप फ्रूट। पुमेलो में रिसेंटली क्वेश्चन पूछा गया था जिससे साइंटिफिक नेम भी पूछा गया था, तो सिट्रस ग्रैंडिस। और जो ग्रेप फ्रूट है इसका जो साइंटिफिक नेम हो जाएगा सिट्रस पैराडाइस। ओके, ये कुछ क्लासिफिकेशन था जिनको हमें याद रखना है। सबसे पहले हमने एसिड लाइम के बारे में किया। एसिड लाइम जो कि एसिड लाइम या सोर लाइम या जिसे कागजी लाइम बोलते हैं, जिसे सिट्रस ओरेंटिफोलिया। इसके बाद रंगपुर लाइम जो कि सिट्रस लिमोनिया या ताइती लाइम जिसे पर्शियन लाइम भी बोलते हैं, citrus latifolia, latifolia. Lemon citrus limon, rough lemon citrus jambhiri, citron citrus medica. Sweet orange की बात करते हैं जैसे citrus sinensis, multiple leaf orange जिससे सिट्रस मल्टीफोलिया या सोर ऑरेंज जिसमें सिट्रस ओरेंटियम। तो हमने जो स्किप कर दिया था वो कौन सा था, ऑरेंज का पोर्शन, टाइट स्किन। सबसे पहले स्वीट ऑरेंज, ठीक है, फिर होता है multi, multiple leaf, leaf orange, और लास्ट वाला था सोर ऑरेंज, ठीक है। सोर ऑरेंज को ही हम क्या कहते हैं, जिसका अनदर नेम है, जैसे रूट स्टॉक भी पूछा जाता है जनरली, जो होता है करना खट्टा, ठीक है, जो कि कागजी लाइम और माल्टा ब्लड रेड के लिए यूज होता है, ठीक है। तो स्वीट ऑरेंज का जो साइंटिफिक नेम हो जाएगा सिट्रस साइनेंसिस। इसके बाद सिट्रस मल्टीपल के लिए मल्टीफोलिया, मल्टीफोलिया, एंड सोर ऑरेंज के लिए क्या हो जाएगा, सिट्रस ओरेंटियम। जो सोर ऑरेंज था उसके अंदर जो सोर लाइम था उसके अंदर क्या था, सिट्रस ओरेंटिफोलिया, और ये ऑरेंज है या से सिट्रस ओरेंटियम। अब चलते हैं इस क्वेश्चन के आंसर के ऊपर। Scientific name of Tahiti lime, तो इसका क्या आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा सिट्रस लेटिटोलिया, क्योंकि जो सिट्रस ओरेंटिफोलिया है वो किसके लिए हो जाएगा, सोर ऑरेंज या कागजी लाइम के लिए। ग्रैंडिस किसके लिए हो जाएगा, पुमेलो के लिए। वही न्यूबेलिस किसके लिए हो जाएगा, आपके किंग मैंड्रिन के लिए।
अब यहाँ से हमें पता करना होगा कि mono embryonic species of citrus कौन सी है। तो जो मोनो एम्ब्रियोनिक स्पीसीज हैं वो कौन कौन सी है, जस्ट उनको याद करके रख लेना है। जो पॉली एम्ब्रियोनिक स्पीसीज है उनको याद नहीं करना है। मोनो एम्ब्रियोनिक होता है पुमेलो, जिसका साइंटिफिक नेम क्या था, सिट्रस ग्रैंडिस, ठीक है। और इसके बाद ताइती लाइम, जिसका साइंटिफिक क्या नाम था, सिट्रस लेटिटोलिया। एंड सिट्रोन, इसका क्या था, सिट्रस मेडिका। ये तीनों को याद रखना, ये है mono embryonic species of citrus. यहाँ से क्वेश्चन रिपीटली यू जो डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के अंदर रिपीटेड फॉर्म के अंदर आए थे। अब चलते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन के ऊपर, जो कि रूट स्टॉक से है। तो जनरली रूट स्टॉक प्रोपगेशन के अंदर काम आता है, तो रूट स्टॉक, कुछ रूट स्टॉक है जिनको हमें याद रख लेना है। सबसे पहले जैसे मैं लिखता हूँ रंगपुर लाइम, जो रंगपुर लाइम है जिसे सिट्रस लिमोनिया बोलते हैं, ठीक है, ठीक है। तो ये किसके लिए होता है, ये प्रोमिसिंग रूट स्टॉक है, रेजिस्टेंट जो ट्रिटिसा वायरस है, जो टोक्सोप्ट्रा एफिड के द्वारा ट्रांसमिट होता है, और जो हैवी सॉइल्स होती हैं, जहाँ पर भी हैवी सॉइल्स होती हैं वहाँ पर आपको रंगपुर लाइम का जो रूट स्टॉक है वो यूज़ करना चाहिए, जहाँ पर सूटेबल है हैवी और डीप सॉइल के लिए। जब एरिड रीजन की जब हम बात करते हैं, एरिड रीजन के अंदर हम यूज़ करते हैं rough lemon, rough lemon root stock के रूप में, जो कि सिट्रस जमबेरी के नाम से साइंटिफिक नेम से फेमस है। ये दो रूट स्टॉक की हमने बात करी। इसके बाद जो हम बात करने वाले हैं तीसरे ट्रोयर सिट्रेंस, ट्रोयर सिट्रेंस ये क्या होता है कि जो अपना मैंड्रिन है उसके अंदर हाई डेंसिटी प्लांटिंग के अंदर यूज होता है ट्रोयर सिट्रेंस। ये भी टॉलरेंट होता है ट्रिस्टिजा वायरस के लिए, जो कि एक एफिड टॉक्सोप्ट्रा स्पीसीज से ट्रांसमिट होता है। तीन रूट स्टॉक की हमने बात कर ली। इसके बाद चौथे की हम बात करेंगे वो है ट्राइफोलिएट ऑरेंज।
ट्राईफोलिएट ऑरेंज, जो कि रूट स्टॉक है सिट्रस का, रेजिस्टेंस है कोल्ड के लिए, पाइटोफ्थोरा के लिए और ट्रिस्टीजा के लिए। इसका आंसर क्या हो जाएगा? Trifoliate orange. अब होता है सोर ऑरेंज, जिसका हमने बात की थी सिट्रस ओरेंटियम, सिट्रस ओरेंटियम की बात की थी ना। एक होता है सोर लाइम और एक होता है सोर ऑरेंज ओरेंटियम। ये भी एक प्रोमिसिंग रूट स्टॉक है, किसके लिए? कागजी लाइम और माल्टा ब्लड रेड के लिए, जिसे करना खट्टा बोलते हैं, करना खट्टा बोलते हैं। अब जब जो रफ लेमन है उसको हिंदी में जट जट्टी खट्टी भी बोलते हैं, ठीक है, जो कि मौसमी के लिए प्रोमिसिंग रूट स्टॉक है। अब देखो जो स्वीट ऑरेंज है, जो स्वीट ऑरेंज की बात की थी मैंने, सिट्रस साइनेंसिस, वो रेजिस्टेंस होती है ग्रीनिंग के लिए, सिट्रस ग्रीनिंग, जो कि ट्रांसमिट होता है बैक्टीरिया से, ठीक है। और जो एसिड लाइम है या सोर लाइम है, कागजी लाइम है, वो ससेप्टेबल होता है ट्रिस्टीजा वायरस के लिए, इसलिए वो इंटीग्रेटर प्लांट के रूप में काम करता है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो आपको याद करके रखनी, ध्यान में रखनी है, ठीक है। धन्यवाद।